जय माता दी। मैं Acharya Neeru Garg, International School of Astrology में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने इस वीडियो में Navratri के आखिरी दिन यानी Navami को जिन Maa Siddhidatri की पूजा की जाती है उनके बारे में वर्णन करने के लिए आई हूँ। ये माँ दुर्गा का नौवां स्वरूप है। अब मैं आपके सामने Maa Siddhidatri की कथा का वर्णन करती हूँ। एक पौराणिक कथा के अनुसार भगवान शिव ने Maa Siddhidatri की कठोर तपस्या कर आठों सिद्धियों को प्राप्त किया था। इन सिद्धियों में अणिमा, महिमा, गरिमा, लघिमा, प्राप्ति, प्राकाम्य, ईशित्व और वशित्व शामिल हैं। Maa Siddhidatri की कृपा से भगवान शिव का आधा शरीर देवी का हो गया और वह अर्धनारीश्वर कहलाए। हिमाचल का नंदा पर्वत इनका प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है। Maa Siddhidatri के स्वरूप में ये कमल पर विराजमान हैं, चार भुजाएं हैं, लाल साड़ी में सुशोभित हैं, चारों हाथों में सुदर्शन चक्र, शंख, गदा और कमल हैं। सिर पर ऊंचा सा मुकुट है और चेहरे पर मंद मुस्कान है। Maa Siddhidatri का वाहन कमल पुष्प तथा सींग है। इनके पूजा के लिए आप बैंगनी कलर मतलब पर्पल वॉयलेट कलर के कपड़े पहनकर पूजा करें। इनकी पूजा में गुड़हल के फूल अर्पित करें, इन्हें तिल का भोग लगाएं। Maa Siddhidatri के लिए आप मंत्र का उच्चारण भी कर सकते हैं। ओम सिद्धिदात्रे नमः। ठीक है, आज इस वीडियो में इतना ही। हम नेक्स्ट वीडियो में फिर आपसे मुलाकात करेंगे। माँ दुर्गा की पूजा करें, आराधना करें, Navratri में रात को पूजा करें, आ, क्योंकि नाम ही क्या है, Navratri. Navratri में रात की पूजा का एक विशेष महत्व होता है। ठीक है जी, जय माता दी, धन्यवाद।